बोलिए सदगुरुदेव की साहिब। बंधु, साधु ये जग पागल खाना। साहिब के शब्दों में बड़ा वज़न है। अब साहिब वाणी में क्या करें, ये जग पागल खाना। मन लोभी, मन लालची, मन चंचल, मन चोर, मन के मते न चलतू भाई, पलक पलक मन और। अगर साहिब की वाणी को देखें और संतों की तो पूरी दुनिया को पागल कहा। संतों ये जग बोराया। वजह हम सब जानते हैं कि आत्मा नित्य है, शरीर नाशवान है। उसके बावजूद भी हम सिर्फ़ इस शरीर के लिए कार्य करते हैं। हर एक आदमी ये ठीक से जानता है, इस स्थूल जीवन के बाद भी जीवन है। इसके बावजूद वो केवल इसी शरीर के लिए तो भी जी रहा है, इसी जीवन के लिए जी रहा है। मूर्ख है। लेकिन कुछ संसार में एक तो अध्यात्म दृष्टि से मूर्ख है, एक तो भौतिक से भी मूर्ख है। आइए हम देखें, मूर्ख कौन है? मूर्ख दो प्रकार के होते हैं, एक पठित पढ़ा लिखा, एक अपठित। मूर्खों के लक्षण विचित्र प्रकार के हैं, उनकी आदतें, उनकी क्रियाएँ अद्भुत तरीके की है। इन्हीं प्रवृत्तियों के कारण मनुष्य अलौकिक परालौकिक दुखों को प्राप्त करता है। ये प्रसंग इसलिए उठाया कि ये गलतियाँ न की जाए। जो प्रपंची है, अब प्रपंची क्या है? हमेशा दूसरे की आलोचना प्रति आलोचना करता रहता है, उसको प्रपंची कहते हैं। यहाँ साहब ने एक तंज कसा है, तुझे बिरानी क्या पड़ी, तू अपनी ओर निबेर। और जिसको आत्मज्ञान नहीं है वो भी मूर्ख है। वाह, क्या हुआ वेदों के पढ़ने से न पाया भेद को।
क्या हुआ वेदों के पढ़ने से न पाया भेद को? आत्मा जाने बिना कोई ज्ञानी कहलाता नहीं। सही में इस तरह से जो आ, जिसके पास आत्मज्ञान नहीं है केवल वो मन के कथन का अनुकरण करता है। और मन बेकार चीज है, आपका बैरी मन से बड़ा कोई नहीं। जैसे आग की वृत्ति है तपिश, चाहे चंदन की लकड़ी भी डाल दो तभी भी उसको गर्म कर देगा। मन की वृत्ति बड़ी खराब है। तेरा बैरी कोई नहीं, तेरा बैरी मन। इसलिए मन के मते चलने वाला भी मूर्ख है। और इसी मन तरंग में पूरा संसार चक्कर काट रहा है। मन तरंग में जगत भुलाना। मन लोभी मन लालची, मन चंचल मन चोर, मन के मते न चलतू भाई, पलक पलक मन और। आप दुनिया के लोगों को देखना, स्व विवेक से कोई भी दुनिया का आदमी काम नहीं कर रहा है। जैसे जैसे मन की तरंग आती है वो वैसा वैसा अनुकरण करता है। मन सयार मनसा लहर बहे कतो ना जाए। जिसके उधर से जन्म लिया ऐसी माता का विरोध करे और स्त्री से प्यार करके माता का को त्याग दे, वो मूर्ख होने के साथ महान घोर अपराधी भी है। पहले जमाने में ये चीज नहीं थी। पहले जमाने में एक ट्रेडिशन थी, शादी के बाद बहू घर में रहती थी। आजकल क्या ट्रेडिशन है, शादी करने के साथ वो घर में नाटक शुरू करती है और अलग हो जाती है। वो संरक्षण में नहीं रहती है अपने बुजुर्गों के। आज ये प्रथा चल रही है। एक कहावत है, मछली और स्त्री ये गहरे पानी में हो तो ठीक है, ये अगर ये सास ससुर के संरक्षण में है तो भटकने का चांस कम है। अपने से ही बड़ी आयु के लोगों का अपमान करें। जरूर जो आपसे पहले जन्म लिया है उसको जिंदगी का अनुभव आपसे ज्यादा है थोड़ा। आजकल बच्चे क्या कर रहे हैं, आजकल बच्चे इंटरनेट पर काम करते हैं जो पुराने लोग नहीं कर पा रहे।
उदाहरण के तौर पर भानु प्रताप हैं, पांडे जी हैं, I N Singh बैठे हैं। शायद ये नेट पर इतने मज़बूत नहीं, इनके बच्चे मज़बूत हैं। तो आजकल के बच्चे ये सोचते, उपेक्षा करते हैं माँ बाप की कि इनको तो इंटरनेट आती नहीं है। नहीं, एक देश है दुनिया में जिसमें सीनियर सिटीजन को एक डिग्री देते हैं, ग्रेजुएट की या पोस्ट ग्रेजुएट की। क्यों डिग्री दे रहे हैं? कि उसको अनुभव है ज़िंदगी जीने का, वो ज़िंदगी के उतार चढ़ाव देख चुका है। जो पांडे ने अपनी ज़िंदगी के उतार चढ़ाव देखे, उसका बेटा चाहे कितना भी पढ़ा लिखा है, उतने उतार चढ़ाव नहीं देखे, इसलिए उसे प्रैक्टिकल ज़िंदगी का अनुभव है। इसलिए माता पिता का अपमान तो किसी भी कीमत में नहीं किया जाता, ये वो मूर्ख है। या अपनी माता पिता अपनी पत्नी के कहने से माता को यंत्रणा देता है, घोर पापी है वो। कहावत है कि बच्चा और बूढ़ा एक जैसा होता है। वो क्यों होता है वो सुने। बच्चे का दिमाग विकसित नहीं हो पाता है अभी, मैच्योर नहीं होता है, इसलिए कभी हंसेगा, कभी रोएगा, कभी कुछ करेगा। वृद्धावस्था में भी यही अवस्था आती है, मस्तिष्क की कोशिकाएँ कमजोर हो जाती है, स्मरण शक्ति कमजोर हो जाती है, तो वो कभी-कभी हट भी करते हैं, उनको इग्नोर नहीं करना। भाई आपको उन्होंने बचपन में संभाला, आपको भोजन दिया, आपने थाली फेंक दी, कटोरा फेंक दिया, तो भी आपको पुचकार के खिलाया। अब आपकी अवसर है, दूसरी आपकी, अभी बारी आपकी है, आपने उनको संभालना है। अब मेहरी आई, उसके कहने से उनको मारो पीटो त्यागो, ये घोर पाप है, ये घोर अत्याचार है। और स्त्री को प्यार करे, सर्व परिवार को छोड़ दे, देख लिया ना, केवल स्त्री के वश होकर रहे, अपने अंतर्गुप्त बात को उसे कहे, उसे मूर्ख जानना। इसका मतलब है अभी वर्तमान में दुनिया में मूर्खों की तादाद बेहद होती जा रही है। पर स्त्री के साथ प्रेम करे, ससुर के घर में वास करे और मूर्ख की कन्या से ब्याह करे, वह मूर्ख है। गुण मिटे अवगुण मिटे, मिटे कर्म का लेख, तुलसी कहे विचार के मिटे न वंश विवेक। पहले पता है क्या था? बहुत अच्छी पद्धति थी। गोस्वामी जी कह रहे हैं गुण मिटे अवगुण मिटे, मिटे कर्म का लेख हाँ कर्म के लिखा हुआ भी मिट सकता है। तुलसी कहे विचार के मिटे न वंश विवेक। इसलिए पुराने जमाने में क्या करते थे, लड़की को कोई दिखाता नहीं था और कोई लड़की देखता नहीं था, वो देख लेते थे बस। भानु प्रताप की लड़की है बस, वो जानते हैं पैतृक गुण आएँगे इसमें बस। बाप पर पूत, वंश पे घोड़ा, बहुत नहीं तो थोड़ा थोड़ा। आजकल लाली लिपस्टिक देख रहे हैं और ब्यूटी पार्लर वाले कानी को रानी बना सकते, रानी को कानी। तो पहले हमारी सोशल लाइफ कितनी अच्छी थी। बड़ा सुंदर प्रसंग उठाया साहब ने, मूर्खों के लक्षण। बलवान के साथ गर्व करें, अरे जब वो तुमसे ताकतवर है, तुम उससे नहीं भिड़ सकते हो, बाईपास करो ना उसको, उससे क्यों भिड़ना? अरे मूर्ख, जब तुम्हें दिख रहा है कि बल में वो तुमसे अधिक है, तुम पराजित हो जाओगे तो मार खाना जरूरी है, वहाँ से चल जाओ। बल बिना ताकत सत्ता दिखाए। पुराने जमाने में जो दबंग थे वो क्या होते थे? शक्तिशाली होते थे। आज के युग में मरे मरे भी दबंग है, कट्टे और हथियारों के कारण। पहले मरे मरे दबंग नहीं होते थे। इसी तरह आत्मस्तुत करे देश में, बिना सत्ता के आत्मस्तुत कराए, कुछ गुण भी नहीं है, बल भी नहीं है, और अपना गुणगान कराए, ज्ञान भी नहीं है। देश में रहकर दुख भोगे और बाप दादा की बड़ाई करे, उसे मूर्ख कहते। यानी कोई कहे मेरा बाप ऐसा था, मेरा बाप इतना धनी था, अरे तो भाई तू फिर ना, नालायक निकला ना, बाप की संपत्ति तू संभाल नहीं पाया, तो ये अपनी नालायकी तो बोल रहा है ना, और क्या बोल रहा है? वो अपनी नालायकी खुद ही तो बोल रहा है। बिना कारण हंसे, बड़ा बेकार आदमी होता है। <laughs> गोस्वामी जी इस पर कहे, धीरे बोले अति नवे, बहुत धीरे बोले और अति नवे, बहुत नवे, धीरे बोले अति नवे, बातन में मुस्काए।
हंसने की बात नहीं है तभी भी हंसे। <laughs> बेवकूफ़ी नहीं तुलसी इनसे बच रहो, ये जड़ते देत बिलाए। ऐसे लोगों से बचना है। अरे भैया साफ़ साफ़ कह दिया, बल बरबास नर्क देह ताता, दुष्ट दुष्ट और मूर्ख का साथ नहीं देना, नर्क दे देना। अथवा बिना अवसर हंसे और बहुतों को शत्रु और बनाए, मूर्ख है। यहाँ साहब ने एक शब्द कह दिया, मन मिले का मेला, ना तो सबसे भला अकेला, किसी की शत्रुता नहीं लेना, ये बुद्धिमान का काम है। कबरा खड़ा बाज़ार में सबकी मांगे खैर, ना काहू से दोस्ती, ना काहू से बैर। आप ध्यान रखना, किसी के बारे में भी किसी से बोलना नहीं। आपके मुँह से बात निकल गई, वो उस आदमी तक पहुंचेगी। किसी को कहा कि भाई आई एन से ऐसा ऐसा है, अपराधी है, थोड़ी देर। जिसको आपने बोला उसका भी कोई ना कोई विशेष होगा, उसको बोलेगा और चार आठ को बोलेगा। जब I N Singh के पास ये बात पहुंचेगी तो आपसे शत्रुता करेगा, क्या फ़ायदा है फिर? यहाँ साहब ने बड़े सटीक शब्द कहे अरे तुझे प्राणी क्या पड़ी, तू अपनी और निभर। जहाँ बहुत लोग बैठे हो वो सभा में सोए। भाई सभा में सोए तो आपका कभी कभी मुँह बाए हुए लोग यूँ सोते हैं, कभी कभी लार भी गिर सकती है। इसलिए सभा में बैठकर सोना बेवकूफ़ी है। साहब ने तो सत्संग में सोने को क्या कहा, वो अजगर योनि में जाता है। सत्संग में तो कभी सोना नहीं चाहिए। नींद आए उठ के जाओ, चक्कर लगा के मुँह धोकर आकर बैठना और सोना, ये मूर्ख है। जहाँ अपमान होता हो वहाँ भी जाए, आवत ही हर्षे नहीं, नैनन नहीं सने, तुलसी वहाँ न जाइए जो कंचन बरसे में है। जहाँ अपमान होता है वहाँ भी जाए। जिसका मन हमेशा व्यसनों में पड़ा हुआ है, व्यसनों में पड़ा है, मूर्ख है। पराये की आशा से परिश्रम छोड़कर जो निरुद्धम होकर आनंद माने वो भी मूर्ख है। और जो मूर्ख हैं घर में बहुत बड़े होशियार बनते हैं, बाहर सिट्टी पिट्टी गुम हो जाती है उनकी।
बहुत बोलकर अपने परिवार और स्त्रियों के बीच वक्ता बने, उसको भी मूर्ख मानना। और सभा में शर्माते हो, बेवकूफ़ है। भयभीत होकर मुख से बोले नहीं, और वृद्धों के निकट ज्ञानी पना प्रकट करे, सात्विक और सरल हृदय के जीव से छल करे, अपने से श्रेष्ठ के साथ स्नेह करने जाए और किसी का उपदेश माने नहीं, उसे मूर्ख मानना। ये प्रसंग मैं इसलिए उठाया, अब जो मैं बातें बोल रहा हूँ आपको कभी कभी जेहन में आएगी, जब ये गलतियाँ करोगे तो आपको ये बात याद आ जाएगी। उदाहरण के लिए मैंने एक शब्द बोला है, किसी भी फल को खाकर पानी नहीं पीना, बहुत हानिकारक हो जाता है। अब जब आप कभी कोई फल खाकर पानी पियोगे तो मेरे ये शब्द सामने खड़े हो जाएँगे। मैं एक चीज हमेशा बोलता हूँ, मैं सिर्फ बोलता नहीं हूँ, जो बोलता हूँ वो आपके अंदर वो वाणी फीड कर देता हूँ, याद रहेगी आपको। सिर्फ याद रहे ऐसा नहीं, आपको अमल भी करना पड़ेगा। जो किसी की सही बात को भी नहीं माने, अपनी बात पर हट करे, चाहे झूठी है तभी भी उस पर हट करे, ये मूर्ख है। जो एकदम विषयी होकर मर्यादा से बाहर कार्य करे और गंदी गंदी बातें बोल रहा है, वो यही तो दिखा रहा है मेरे अंदर गंध भरा पड़ा है। वाणी ते पहचानी है, वाणी तो अनमोल है, वाणी तो अनमोल है, जो कोई जाने बोल, ये तराजू तोल कर तब तू बाहर खोल। आप देखते हैं कुछ लोग गंदी गंदी बातें, गंदी गंदी हरकतें करके अपनी शान समझते हैं, वो मूर्ख हैं। क्या बात है साहब की वाणी में, वाणी तो अनमोल है, पर जो कोई जाने बोल, ये तराजू तोल कर तब तू बाहर खोल। वाणी से ही इंसान को पहचाना जाता है। आप ओछी वाणी बोलेंगे तो फिर कहते नहीं, बातचीत और चाल ढाल से आदमी को जाना जा सकता है। इसलिए क्या बात है साहब की वाणी तो अनमोल है, जो कोई जाने बोल, ये तराजू तोलकर तब तू बाहर खोल। इसलिए वाणी कभी भी कटु भी नहीं बोलना, हमेशा उत्तम शब्दों का प्रयोग करना, ओछे शब्द नहीं बोलना। आप जब शब्द ओछे बोल रहे रहते बे, तो वो आपके अपने स्व सम्मान का विनाश कर देंगे। जो रोगी होने के बाद भी औषध को ग्रहण नहीं करता उसको मूर्ख समझना। मैं एक उदाहरण देता हूँ। एक बहन जी माई थी, कोठे पर हमेशा छत पर अगर आप सीढ़ी है तो हमेशा उसके ऊपर से चार दीवारी करना सीढ़ी पर, नहीं तो गिरने का खतरा है। उसने नहीं की थी। कोठे पर कपड़े सुखाने गई, नीचे गिर गई, बाजू टूट गया। उसके बच्चे मेरे पास लाए, कुछ देसी इलाज करके, पत्तियां पुत्तियां, कुछ हल्दी वगैरह, ये बोला भाई ये हमारी अम्मा जो है ये कोठे से गिर गई है। मैं बोला फिर क्या किया है? बोला इसको डॉक्टर के पास ले जा रहे थे, नहीं नहीं माननी। फिर देसी एक कोई था ऐसे ही नीम हकीमी, उसने कुछ हल्दी और पत्ते बांध दिए, बस हड्डी टूटी थी कोने की। मैंने माई को कहा पट्टी बांधने से काम नहीं चलेगा, आप अस्पताल जाओ, डॉक्टर चेक करेगा कहाँ से हड्डी टूटी है, वहां संधि जोड़कर प्लास्टर करेगा और दवा देगा। माई क्या कहने लगी, आपकी कृपा है बस। शब्द काटने के बहुत तरीके हैं। उदाहरण के लिए कोई मुझे कहा कि ये बेटी क्या रिश्ता कर रहा हूँ यहाँ, मुझे लड़का पसंद नहीं है, तो मैं कहता हूँ भाई ऐसा है कि शादी में थोड़ा सा एक तो गैर नामी है, थोड़ा मुझे उचित नहीं लग रहा, तो क्या अरे गुरु महाराज आप कृपा कर दो सब। यह है एक तरीका शब्द को, गुरु के शब्द को काटने का, बड़ा बदतमीजी का ये तरीका है। यहाँ साहब एक बात बोल रहे हैं, गुरु आज्ञा ते आवही गुरु आज्ञा ते जाए, कहे कबीर दास को तीन लोग डरना है। गुरु वचना लोपे ताऊ पर यमराजा को। औषध का ग्रहण न करे, पथ्य सेवन न करे। अब क्या है, उस माई को फिर मेरे पास लाए। पांच आठ दिन बाद बहुत बड़ी पीड़ा और सूजन हो गई।
अब जब हड्डी खसक गई थी, उस जगह मांस चढ़ गया। जब हाथ हिलाए मांस दो हड्डी के बीच में ऐसे पिसे जैसे चक्की में आटा, बहुत कराह रही थी, बहुत परेशान थी। मैंने उसको कहा कि भाई अभी भी डॉक्टर के पास ले जाओ, उनके पास यंत्र हैं पूरे, एक्सरा करके कई चीजें करके वो रोग को जान जाते हैं। माने नहीं, गाहे बजाय अस्पताल गई। डॉक्टर ने बोला ऑपरेशन करना पड़ेगा, क्योंकि जो हड्डी टूटी थी इधर अलग जुड़ गई है, बीच में मांस आ गया है, कैंसर बन जाएगा, मर जाएगी। उसको लाए तब वो कहा नहीं ऑपरेशन नहीं कराना है। मैंने गुरुजी आप कृपा करना। मैंने कहा कृपा करके तो सूत्र बता रहा हूँ। आखिर वो कैंसर बन गया, माई मर गई। क्या इसको गुरुमुखता कहेंगे क्या? आप यहाँ पर भी औषध का कभी भी अवहेलना नहीं करना है, ये शरीर है। यहाँ वो सत्तन गिर गई, बूढ़ी थी, फौरन मैंने अस्पताल पहुंचाया और ऑपरेशन होना था, लेकिन शरीर में क्षमता कम थी। जब भी शरीर की क्षमता कम होती है तो डॉक्टर बेहोश नहीं करता है, ऑपरेशन नहीं करता है। हम आप सबके शरीर की क्षमता का रेशो है दस, अगर ये आठ है तो भी रोग के समय ऑपरेशन करेगा, सात है तो भी करेगा, छः है तो भी करेगा, पाँच है तो भी करेगा, पाँच से नीचे नहीं करता है। वो जानता है ये फिर होश में नहीं आ सकेगा। आपके शरीर की क्षमता देखते हैं। इस तरह आप यहाँ भी देखो, जब भी किसी को कष्ट होता है मैं फौरन अस्पताल भेजता हूँ। औषध का कभी भी परित्याग नहीं करना है, साहब बोल रहे हैं। और पथ्य सेवन नहीं करें। उदाहरण के लिए डॉक्टर लोग ऑपरेशन करने के बाद उसको हिदायत देते हैं कुछ दिन दूध नहीं पीना, क्योंकि आपके जो टाके लगे हैं इसमें पस पड़ जाएगी। वो दूध भी पी रहे, खट्टा नहीं खाना, वो खट्टा भी खा रहे, पथ्य सेवन नहीं किया, वो भी मूर्ख है। अकेले परदेश जाए, परिचय बिना साथ करे और एकदम जान जाने बूझे बिना किसी बड़े नगर शहर में जाए, ये लक्षण मूर्ख के।
मैं पूरा विश्व घूमता रहता हूँ। आज तक बहुत देश घूमे, France, Germany, Switzerland, Austria, Italy और अन्य देश, यूक्रेन, रसिया और कनाडा, अमेरिका, ब्रिटेन, दक्षिण एशिया। किसी भी देश में जहाँ मेरा आदमी नहीं है, मैं नहीं गया हूँ अभी तक, मैं नहीं गया। इस तरह बिना जाने किसी ऐसे देश में जा रहा है वो भी मूर्ख है। जहाँ अपमान होता हो बार बार वहीं जाए। वाह, गोस्वामी जी ने एक शब्द बड़ा अच्छा कह दिया, आवत ही हर्षे नहीं, आवत ही हर्षे नहीं, नैनन नहीं स्नेह, तुलसी वहां न जाइए चाहे कंचन बरसे में। जहां अपमान हो रहा है बार बार जाए, मूर्ख है। और जो मान अपमान का विचार ही नहीं करे वो भी मूर्ख है। अपने नौकर के धनी हो जाने पर उसके यहाँ नौकरी करे, <laughs> मूर्ख है। जहां विचार नहीं मिल रहे हो वहां रहे, वो भी मूर्ख है। संगत भली है साधु की, जौ की भूसी खाए। संगत भली है साधु की, जौ की भूसी खाए, खीर खांड मिश्री मिले, साकट संग न जाए। संगत से गुण होता है, संगत संगत से गुण जाए। मांस फांस की मिश्री एक है भाव विकार। वाह साहब क्या करें, आप पर संग का रंग चढ़ेगा। संगत भली है साधु की, साधक की संगत अच्छी है। जौ की भूसी खाए कुछ नहीं मिले, उदाहरण नहीं मिलता है क्या? वासुदेव कृष्ण जब हस्तिनापुर आए तो मेहमान मेहमानी के लिए वो कहाँ गए? तज पकवान दुर्योधन के विदुर के घर जाके भोग सा, साग का लगाते हैं। जब आपको पता चल जाए इसके पास अनीत का धन है, उसके धन को नहीं लेना, उसके यहाँ भोजन नहीं करना। मैं एक प्रसंग बताता हूँ।
एक महात्मा था और एक साधु था। दोनों एक ही गुरुकुल में पढ़े थे। दोनों की बहुत बड़ी मित्रता थी। महात्मा ने शरीर छोड़ा तो उसका बेटा उसके आसन पर बैठा। राजा ने शरीर छोड़ा तो राजा का बेटा भी आसन पर बैठा। तो बाप पर पूत वंश पे घोड़ा बहुत नहीं तो थोड़ा थोड़ा। राजा परमार्थी था, उसके बेटे के पास भी वो लक्षण थे। साधु के बेटे के पास भी साधुता थी। वो दोनों भी मित्र हो गए। अब राजमहल में साधु का बेटा जब भी आता, उसके लिए कोई पाबंदी नहीं थी, जहाँ भी चाहे चला जाता था। यहाँ तक कि उनका जो शयन कक्ष था राजा रानी का, वो वहाँ भी जाता था। यानी उसके लिए कोई पाबंदी नहीं थी। सब जानते थे दरबारी कि राजा का परम मित्र है। एक बार राजा का के कमरे से एक हीरा गुम हो गया। हीरा कीमती था। राजा बार बार हीरा ढूंढे, रानी से पूछे। रानी ने कहा, मुझे पता नहीं है कहाँ हीरा। और सीधी बात थी, रानी कह रही थी, भाई आपका हीरा आप देखो, यही होगा, क्योंकि जो कुछ आपका है वो मेरा है, जो कुछ मेरा है वो आपका है। बार बार राजा जब हीरे को ढूंढे, ऐसा आपके साथ भी होता होगा, कीमती चीज जब आपकी कहीं खो जाए तो बार बार घर में नहीं ढूंढते हो। वो बार बार रानी से पूछे, रानी ने एक बात कही, देखिए राजन, इस कमरे में आप और मैं, इसके अलावा कोई नहीं आता, एक साधु आता है आपका मित्र। अगर इस कमरे में हीरा नहीं है तो साधु ने चुराया होगा। राजा ने रानी को बहुत फटकारा, बोला वो मेरा परम मित्र है, महान संन्यासी और चरित्रवान और ईमानदार, खबरदार जो उसको लांछन लगाया। चुप हो गई रानी। पर राजा फिर बार बार हीरा ढूंढे, बार बार रानी से पूछे, आखिर कहाँ गया? रानी एक ही जवाब देती थी, हे राजन, चाहे आप गुस्सा हो चाहे कुछ भी, हीरा अगर यहाँ नहीं है, आप और मेरे अलावा इस कमरे में सिर्फ वो साधु आता है, वो ले लिया होगा। बोला मैं उसको प्रारंभ से जानता हूँ, वो कभी ऐसा काम नहीं कर सकता। इतने में क्या हुआ, दो चार दिन बाद, दो दिन बाद साधु का आ गया फिर राज दरबार में, उनके घर। उसने हीरा राजा को दिया। बोला, हे मित्र, ये हीरा ले लो। आज के बाद मैं आपके यहाँ नहीं आऊँगा। राजा ने कहा, हे साध, मेरी परीक्षा ले रहे। बोला, परीक्षा नहीं ले रहा मैं ये हीरा चुरा के ले गया था। मैं आपके यहाँ से ये हीरा चुरा कर ले गया था। इसलिए मैं अभी कभी नहीं आऊँगा, मैं प्रायश्चित करूँगा। राजा भी ज्ञानवान था। उसने कहा, ऐसा कोई बात नहीं है। मुझे ये बताओ, जिस दिन तुमने हीरा चुराया था, भोजन कहाँ किया था? राजा ने साधु से पूछा, जिस दिन ये हीरा तुमने चुराया था, उस दिन भोजन कहाँ किया था? उसने कहा, फलाने सुनार सेठ हैं उसके यहाँ। राजा ने कहा, कोई बात नहीं, तुम सज्जन हो, साधु हो। यहाँ साहब ने भी एक शब्द बोला है, सोना सज्जन साधु जन, टूटे जुड़े सौ बार, दुर्जन कुंभ कुम्हार का एक ही धक्क दरार। वो सुकृत कमाई नहीं खाता था, हक की, छल कपट का धन खाता था। इसलिए तुम्हारे अंदर वो धन दाना अच्छा नहीं था, तुमने चोरी की। दूसरे दिन जब तुम्हारे पेट से मल के रूप में वो दाना बाहर निकल गया, तुम्हारा अंतःकरण फिर शुद्ध हुआ और तुम हीरा लाए हे मित्र, कोई बात नहीं है, तुम यहाँ आना, तुम चोर नहीं हो। कहने का मतलब है, आपको मैं दिल की बात बताऊँ, आज तक मैंने कभी किसी का अन्न नहीं खाया है। आप कहेंगे रोटी तो खा, मैं रोटी का पैसा देता हूँ आश्रम में। ये भानु बैठा है, संपन्न है, इनको मैंने यही शिक्षा दी थी, घूस मत लेना, हराम मत खाना। एक कहावत है, money is the blood of the body. ये पैसा खून है। चाहे वो अध्यापक है, उसको जो पैसा मिल रहा है बोलने पर, पढ़ाने पर मिल रहा है, तो उसमें हमारी शरीर का रक्त कंज्यूम हो रहा है। जैसे गाड़ी चलती है तो गाड़ी में फ्यूल कंज्यूम होता है, इस तरह जो भी धन कमा रहा है, चाहे किसी भी तरह से कम, कोई भी कमा रहा है, उसमें खून लगता है।
सिर्फ़ मजदूरी नहीं है, जो कंप्यूटर बैठ करके, पर बैठ करके और अपना काम कर रहा है, वो तो काफ़ी संकट में है। इसलिए यूरोप में भी कहते हैं, money is the blood of the body. इसलिए किसी का धन खाना खून है वो उसका, कभी नहीं लेना किसी का धन। मैं तो लोगों से एक बात कहता हूँ, मैं कहता हूँ गिरा हुआ भी नहीं उठाना। आज भी यूरोप के कुछ देशों में एक ट्रेडिशन है, रोड पर बॉक्स है, जो गिरा हुआ धन या चीजें उठाकर वो बॉक्स में रखते हैं। क्या बात है, कितनी ईमानदारी है। क्यों नहीं उठाना? अगर आपने उठाया तो आपकी ज़िम्मेदारी बनेगी उचित मालिक के पास वो धन पहुंचाना, वो चीज पहुंचाना। आप नहीं पहुँचा सकते, मत उठाओ। फिर क्या होगा, वो ढूंढता ढूंढता उसी जगह आएगा, उसको मिल जाएगी। मैं ये बात कह रहा हूं आपको, मैं एक उदाहरण देता हूं। सन 1981 की बात है, मैं आइजल में था। तो एक चश्मे पर जब मैं नहा के आ रहा था कपड़े धोकर, तो पगडंडी थी, उस पर एक चाइनीज पेन थी कीमती, वो पड़ी थी। मैं खड़ा हो गया, मैं देखता रहा, मैं ये सोचता रहा, ये पेन जो यहाँ नहाने आया उसकी होगी, अब वो पेन के लिए परेशान होगा, मैं उठाऊं क्या? मैं कहा अगर मैं उठाता हूँ तो मुझे ये पेन उस तक पहुंचानी होगी, अगर मैं नहीं पहुँचा सकता हूँ तो पेन को पड़ा रहने, यही विचार कर रहा था। सामने से दूसरा आदमी आया, कहने लगा क्या कोई सांप वगैरह है क्या? मैं कहा नहीं। क्या है? पेन है, चाइनीज पेन, वो कीमती थी बड़ी। तो क्या सोच रहे हो? मैं ये सोच रहा हूँ ये मुझे उठाना चाहिए या नहीं। उसने कहा आज भी दुनिया में ऐसे बेवकूफ़ हैं क्या? देखा उसने क्या तंज कसा। मैं कहा मेरे भाई तुम्हारी अकल बहुत अच्छी है, इस तरह आप किसी का उठाना भी नहीं। आप अपने इर्द गिर्द देख रहे हैं कितनी ठगी बेईमानी हो रही है, बुद्धि भ्रष्ट हो जाएगी।
मैं लोगों से कहता हूँ, बच्चों को आराम नहीं खिलाना, आराम क्या होता है? दूसरे का धन खाना, वो आराम है। आपके बच्चे हरामी होंगे, बड़े होकर तुम्हें मारेंगे, इसलिए सुकृत कमाई खाना। इसका उदाहरण हमारे संतों ने दिया है। रविदास महाराज के पास पीपा जैसे राजा थे, लेकिन दो जूती रोज गांठता था, एक किसी गरीब को दान में देता था, एक बेचकर अपनी जीविका निर्वाह करता था। यही बात पलटू साहब की थी कि उनके पास बड़े बड़े महाराजे थे, वो रोज एक आने का सूत लाते थे कपास, और कपास काट करके सूत बनाकर बाजार में बेचते थे दो आने का। एक आने की सामग्री लाते थे भोजन की, एक आने की फिर कपास लाते थे। ये थी उनकी दिनचर्या। तुकाराम का उदाहरण देता हूँ, शिवाजी जैसी शख्सियतें थी, लकड़ी काटकर जीवन गुजारते थे। रविदास महाराज के पास राजा पीपा जैसे लोग थे, लेकिन वो दो जूती रोड गांठते थे और उसमें से एक किसी गरीब को पहना देते थे। परमार्थ भी जिंदगी में जरूरी है। एक जूती बेच करके उससे अपनी जीविका का निर्वाह करते थे। आज बड़ा आसान लगता है दूसरे का धन लेना, लेकिन हजम करने के लिए मेरे भाई बड़ा मुश्किल है। इसलिए हराम नहीं खाना है, बिल्कुल भी नहीं खाना है, किसी भी कीमत में नहीं खाना है। एक टाइम खा लेना, कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। मूर्ख बिना विचार के तनिक अपराध पर ज्यादा दंड देना, गलती इतनी सी और सजा बहुत बड़ी देना, ये भी मूर्खता है। और बातचीत में गालियां और अपशब्द बोलना, ये मूर्ख का पहला काम है। वाणी मीठी बोलिए, वाणी मीठी बोलिए, दिल का आपा खोए, औरों को शीतल करे, आप भी शीतल हो। क्या बात है, साहब की तो वाणी अमृत है। मधुर वचन और आपको पथ प्रदर्शन करते हैं। मधुर वचन है औषधि, कटु वचन है तीर, स्वर्णदार हुए संचरे साले सकल शरीर। कभी भी कटु शब्द नहीं बोलना, गाली नहीं बकना। घर में अपनी बड़ी बहादुरी प्रकट करे और बाहर गरीब बनकर फिरे, उसे मूर्ख जानना।
नीच की मित्रता। नीच कौन है? जो नीच कर्म करता है, उसको नीच कहते हैं। उससे मित्रता कर रहा है, मूर्ख है। मैं एक उदाहरण देता हूँ। दो मित्र थे, बड़े परमार्थी थे, मेरे पास आते थे, हमेशा साथ आते थे। दो चार साल वो इसी तरह साथ ही आते थे। बाद में देखा अब वो साथ नहीं, एक एक अकेला आता था। एक दिन मैंने उससे पूछा, भाई, तुम्हारा जो मित्र था, उससे तुम्हारी बड़ी घनिष्ठता थी, आजकल उसके साथ नहीं आते, चुप रहा। मैंने बोला, कोई कारण होगा? बोला हाँ गुरुजी, वो लाइन छोड़ चुका है, वो लाइन छोड़ चुका है, इसलिए अब मैं उसका साथ नहीं करता। तो भैया, संगत भली या साध की, जौ की भूसी खाए, खीर खांड मिश्री मिले, साकट संग न जाए। चोर के साथ भी जो घूमता है वो भी आधा चोर है फिर। इसलिए अपनी संगत ठीक करना। और जो चलते हुए खा रहा है वो भी मूर्ख है। <laughs> आप बाजे लोगों को देखना, वो जा भी रहे हैं, खा भी रहे हैं, देखने से ही वो लग रहा है कि ये मूर्ख लोग हैं। कि ये उपकार को माने नहीं, उपकार को भी अपकार माने, अपना थोड़ा किया हुआ बहुत बताए, ऐसे कृतज्ञ को बुद्धिमान मूर्ख कहते हैं। आदमी की वृत्ति है, अपने शुभ कर्मों को बोलता है और पाप कर्म जो किया उसकी व्याख्या नहीं करता है। तामसी, ये तामसी कौन है? न शुद्धता से खाए, न शुद्धता नहाए, न शरीर की सफ़ाई करे। आलसी, आलसी वो जो निर्धारित कार्यों को भी न करे, स्नान न करे, बाकी चीज न करे, जीवन यापन का संसाधन नहीं करे, उसको आलसी कहते हैं। मन से कुटिल और अधीर मूर्ख होता है, जिसमें धैर्य नहीं वो मूर्ख है। बल और मान बिना मिथ्या अभिमान करने वाला मूर्ख होता है। लुचई, लफंगई, लबारपना, कुकर्म, कुटिलता, बेगर्जीपना और मलिनता मूर्ख के लक्षण है। दांत, हाथ, आँख, वस्त्र और पग सर्वकाल मैला रखे उसे मूर्ख मानना। और ऊँचे चढ़कर वस्त्र पहने, बाहर चौतरफे पर बैठकर प्राय नंगे शरीर रहे, वो मूर्ख है। आप नहीं देखते हैं कुछ लोग, थोड़ी गर्मी लगी तो अंडरवियर पहनकर बैठ जाते हैं। मैं बड़ाई के लिए नहीं बोल रहा। आपने मेरे हाथों और गर्दन और पैर के अलावा मेरा जिस्म कभी नहीं देखा होगा। क्या गर्मी हमें नहीं लगती? एक मेरा शिष्य था, एमए और एलएलबी कर रहा था, कच्छा पहनकर गाँव घूमता था और शौचालय जाता था, बाहर खेत में झाड़े फिरे पड़े। उसको मैंने समझाया, भाई खान पान बोलचाल पहनावे आदि से इंसान को जाना जा सकता है, शिष्ट रहो ना। जो पिता माता गुरुदेव भ्राता गुरु भाई बड़ी बहन चाची गुरुपत्नी गुरु बहन और स्वामी आदि गुरुजनों का द्रोह करे वो मूर्ख है। अरे मूर्ख के तो बड़े लक्षण बोले हैं। गंभीरता छोड़कर बोले, आदर बिना बोले, बिना पूछे बोले, निंदे वस्तुओं को अंगीकार करे, मार्ग छोड़कर चले, कुकर्मी मित्र बनाए, वो भी मूर्ख है। दूसरों को दुखी देखकर हंसे, मूर्ख है। किसी गरीब के वस्त्र कमजोर देखकर हंसे, मूर्ख और अपराधी है। ये सभी हरकतें, यही सभी क्रियाएँ मूर्खों के लक्षण हैं। भाइयों बहनों, ये प्रसंग मैंने आज इसलिए उठाया कि आगे आप इन चीजों पर गौर करेंगे। दूसरों को सुखी देखकर दुख माने ईर्ष्या और वैर से हृदय को जलाए और कई वस्तुओं का शोक करे, वो मूर्ख है। अपनी प्रतिष्ठा की रक्षा न करे, सदा हँसी ठट्ठा करे और हँसी ठट्ठा करके ही लड़ उठे, उसे मूर्ख कहना। अरे क्या बात है साहब की वाणी में, ऐसा कोई पहलू नहीं है जिसे साहब ने छोड़ा है। जो काम नहीं कर सकता है, मान लो बहुत बड़ा पत्थर है, नहीं उठा सकता, उसमें भी भिड़ जाए, मूर्ख है। अपने से पूरा नहीं हो सके ऐसी शर्त को मंजूर करे, बड़बड़ करे, बोलने की रीति जाने नहीं, उसे मूर्ख जाना। वाह क्या बोल रहे, वस्त्र शस्त्र बिना ऊँचे स्थल पर जा बैठे और अपने गोत्र का विश्वासघात करे, वो भी मूर्ख है। जरूर जो आपके गोत्र के हैं, चाहे आपके छोटे हैं, भाई हैं, भतीजे हैं, कोई भी है, आप उनके साथ भी विश्वासघात कभी नहीं करना, किसी से नहीं करना।
कबरा इस संसार में दो बातें हैं सार। कबरा इस संसार में दो बातें हैं सार। सुख दिए सुख होते हैं, दुख दिए दुख होए। इस तरह अध्यात्म जीवन जीना सबसे नाम जपे थे परम सयाने। सुमरण करने वाला बहुत बुद्धिमान है। वो अपनी बुद्धि पर नियंत्रण कर रहा है, अपने मन पर नियंत्रण कर रहा है, अपनी भावनाओं पर नियंत्रण कर रहा है, अपनी वृत्तियों पर नियंत्रण कर रहा है, वो बहुत बुद्धिमान है। और ये नाम की ताकत आपको बुद्धिमान बनाएगी। मैं भटिंडा की बात बताता हूँ। एक प्रोफेसर थे, पीएचडी थे। मैंने उनसे एक बात पूछी कि भाई नाम के बाद आप में क्या बदलाव है? पीएचडी तो वेल एजुकेटेड है। मैंने पूछा आप नाम से पहले कैसे थे और आज कैसे हैं? बोला गुरुजी ये नहीं पूछते तो अच्छा था। उसने पहले मैं मुझे क्या उत्तर दिया, आप ये नहीं पूछते तो ठीक था। मैं कहा नहीं तो भी बताओ। बोला गुरुजी लोग रावण को खराब कहते हैं, रावण मेरे आगे पानी भरना था। अपनी जनानी को खटिया से नीचे उतरने से पहले मैं पचास गाली बकता था और ऐसा कोई नशा नहीं है दुनिया में जो मैं नहीं करता था। बस मैं जो और चीजें बोलूँगा तो आप भी सुनकर शर्मा जाएँगे। मैं हो इतने पढ़े लिखे होने के बाद भी ऐसा। तो इस तरह भैया नाम बिना सब नीच बखाना। आप देख सकते हैं नाम से आपको क्या लाभ मिला। आप सद गए हैं, आपको अच्छा बुरा समझ में आ रहा है। साहब ऐसे ही नहीं कह रहे, नाम बिना मूर्ख सो कहिए, नाम बिना पापी सो लइए, ऊंच बही जो नाम है जाना, बिना नाम सब नीच बखाना। तो बंधु इस प्रकार से सुमरण बहुत बड़ी चीज है। नाम जपे थे परम सयान, उनका पूरा कंट्रोल हो जाएगा। भाई देखो, एक आदमी, कुछ लोग हैं बाजू की एक्सरसाइज जिम में जाकर कर, उनके बाजू मोटे हो जाते हैं। कुछ लोग दौड़ रहे हैं, उनकी टांगें मजबूत हो जाती है। कुछ ऐसे से व्यायाम है। इसी प्रकार जब ये सुमरण करता है पूरा कंसंट्रेट हो जाता है। जो कंसंट्रेट हो जाता है वही बुद्धिमान है। मैं अक्सर कह रहा हूँ, Concentration is the key of the brain. दिमाग की चाबी है ध्यान। इसलिए ध्यान करने वाला परम विद्वान हो जाएगा। साहब ने बोला ही सुरत योग पर है। सुरत संभाले काज है, तू ना भरम भुलाए, मन सयार मनसा लहर बह कतर न जाए। इस सुरत को संभाल रहा है वो, कहीं गलत नहीं जाने दे रहा है, मन और इंद्रियों पर नियंत्रण कर रहा है। परम पवित्र वो साधु है, ठीक है। अब यहाँ साहब एक शब्द कह रहे हैं, मन न रंगाए जोगिया रंगाए लिया कपड़ा। संसार दुखों से भरा है ऐसा जानने पर भी देव को गाली दे और मित्रों को भुला भला बुरा करे, वो मूर्ख है। अल्प अन्याय के लिए भी क्षमा न कर सके, सदा बर्छी की नोक पर भी रहे और विश्वासघात करे, उसे मूर्ख जानना। बहुत है अभी मूर्खों के लक्षण। मुझे ठीक एक घंटा होने वाला है बात करते करते। इस एक घंटे के बीच मैंने कहीं भी विराम नहीं दिया। जो दो घंटे में बातचीत होनी थी मैंने एक घंटे में आपसे बोली। तो इस तरह से नाम जपे थे परम सयाने, एक है साधे सब सदे, सब साधे एक जाए, माली सींचे मूल को रुत आए फल खाए। स्मरण करते रहना, ये बड़ा आवश्यक है। एक सूचना बंधुओं, तीन जुलाई को गुरु पूर्णिमा है। इसको व्यास पूर्णिमा भी कहते हैं। आप सबको निमंत्रण है, आप यहाँ आए। साहब का एक शब्द, कहत कबीर सुनो भाई साधो, साध संगत तर जाएगा। और एक शब्द है, हंसन मिल हंसन सुख होई, विमल विचार करे मिल दोई। जहां भी परम दुष्टों का जमघट होता है वहां परम कष्ट होता है। जहां पर भी परम भक्तों का जनसमूह होता है वहां परम आनंद आता है। हंसन मिल हंसन सुख हुई, विमल विचार करे मिल दोई। और ये बहुत बड़ा आयोजन है गुरु पूर्णिमा। मैं आपको निमंत्रण देता हूं कि आप इस मौके पर आए। मैं अक्सर एक बात कहता हूं, सुने, भारत में हमारे 425 आश्रम है। देश की हर राजधानी में हमारा आश्रम है। हमारी छोटी संस्था कुल्ले से चली थी, एक पटोहे से, और इतने कम टाइम में हम विश्व स्तर पर हैं। अमेरिका में कैलिफोर्निया एक प्रांत है, जैसे बिहार प्रांत है, यूपी प्रांत है, वहाँ एक बहुत विशेष शहर है सन फ्रांसिस्को। सन फ्रांसिस्को में ही नासा है, एप्पल है। सन फ्रांसिस्को विज्ञान की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा शहर है।
वहाँ हम रजिस्टर्ड है। संस्था, जैसे यहाँ संस्था रजिस्टर्ड है ना, वहाँ है। ये बहुत बड़ी बात है। दूसरा, हम लंदन में भी, ब्रिटेन में हमारी संस्था पंजीकृत है। ये बहुत बड़ी बात है। देश की सभी, ये आपका ही सहयोग है, ये आपकी सेवा है। मैं निहायत गरीब घर से हूँ और रहता अभी भी गरीबी में हूँ। ये सब आपका है, सिर्फ मैं चौकीदार की तरह इसकी चौकीदारी करता हूँ। और 425 आश्रम इस 27-28 साल में साहेब की कृपा आप सबके सहयोग से बने। ये छोटी बात नहीं है। एक घर बनाने में आदमी पूरा जीवन लगाता है। इसका संयोजन किया सिर्फ हमने। धन आपका है, श्रम भी आपका है, और हमारे जैसी व्यवस्था कहीं भी नहीं है। आप रांजड़ी आकर देख रहे होंगे, एक लाख लोग, एक लाख बीस हजार लोग मेरे जन्मदिन पर आए। सबको कमरा, सबको रहने की व्यवस्था, सबको गाड़ियां पहुंचाने की पूरी व्यवस्था, और आगंतुक लोगों को गाड़ियों से हम उठाकर लाए आश्रम तक। जो हवाई जहाज़ों से आए एयरपोर्ट से लाए, और जो वापस जाते हैं उनको हम स्टेशन पहुंचाते हैं। उसके साथ साथ रास्ते के लिए भोजन देते हैं। स्वच्छ शौचालय, स्वच्छ शौच बाथरूम, स्नान गृह, स्वच्छ भोजन तीनों टाइम फ्री, और कमरे जिसमें गद्दा, बिस्तर, खटिया, ऐसा तो घर में भी सुविधा नहीं मिलती है। और तीनों समय उत्तम भोजन देते हैं। और इस आश्रम में जहां मैं अभी बैठा हूं, एक लाख लोगों की रहने की व्यवस्था है। तो ये व्यवस्था जो हमारी है विश्व स्तरीय है, दुनिया में ऐसा कहीं नहीं।